सो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटी टेस्टी यूपी स्टाइल आलू मटर का निमोना। एकदम मस्त लगता है फ्रेंड, यूपी में तो बहुत बनता है सर्दियों में, चटपटा टेस्टी हेल्दी।
हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरे इस न्यू ब्लॉग में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।
गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ाया है, कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है। सरसों का तेल अच्छे से हीट हो जाएगा, फिर मैं इसमें डालूँगी आलू। आलूओं को मैंने पहले ही छील के धो के काट लिया था। आलू को मैं इस तेल में फ्राई कर लेती हूँ। अब हम बनाएँगे हरी चटनी जो सब्जी में डालेंगे। मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक, हरा मिर्चा, हरा धनिया लिया है, सबको पीस ले चटनी फॉर्म में। ये देखिए, अब इसे मैं एक बॉल में निकाल लेती हूँ और इसी जार में मैं मटर ग्राइंड करूँगी। मटर एकदम दरदरा ग्राइंड करना है इस तरह। अब हम चलते हैं आलू की तरफ। आलू फ्राई हो गया है मेरा, देखिए कितना अच्छा फ्राई हुआ है। इस पर एक कोटिंग बन गया है क्रिस्पीनेस का। अब इसको हम निकाल लेते हैं। उसी कढ़ाई में दरदरा पीसा हुआ हरा मटर मैं डाल के फ्राई कर लूँगी। इसको मीडियम आंच में अच्छे से फ्राई करना है ताकि मटर का कच्चापन निकल जाए। मटर, हरा मटर भी अच्छे से पक जाए तो इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए इतना अच्छा फ्राई हुआ है। उसी कढ़ाई में मैं सरसों का तेल लूँगी और इसमें जीरा डालूँगी, हींग डालूँगी, एक कटा हुआ प्याज डालूँगी, सबको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। फिर इसमें मैं बेसिक से मसाले डालूँगी, मिर्चा पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला, सब अच्छे से मैं मिला लूँगी। सारे मसाले को जो आपके पास हो आ, मैं वही डाली हूँ। फिर यहाँ पे हरी चटनी जो पीसा था उसको डाल लिया है। इसको मिक्स करूँगी मैं और फ्राई कर लूँगी। थोड़ा मसाले फ्राई हो जाते हैं तो अच्छे लगते हैं। फिर मैंने डाला है कटा हुआ टमाटर, नमक स्वाद अनुसार, अच्छे से इसको पका लिया है। ढक के पकाऊँगी ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। मसाले अच्छे से पक जाएगा तो मैं इसमें भुना हुआ हरा मटर डाल दूँगी, उसको भी इन मसालों के साथ मिक्स करूँगी। फिर फ्राई किया हुआ आलू डालूँगी, सबको अच्छे से भूनूँगी। धीमी आंच पे ये प्रोसेस करना है मुझे, तो धीमी आंच पे मैं अच्छे से इसको भून के फिर उसके बाद मैंने पानी डाला है। पानी डाल के इसे मैं पाँच दस मिनट के लिए पकाऊंगी। पाँच दस मिनट बाद देखिए ये कितनी प्यारी सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। इसे आलू मटर की सब्ज़ी कह सकते हैं, लेकिन हमारे यूपी में इसे निमोना बोलते हैं। मैंने यहाँ पे एक चम्मच लास्ट, लास्ट में घी डाल दिया है, देसी घी। इससे इस सब्ज़ी की फ्लेवर बहुत खिल के आती है।
मेरा वीडियो ज़रा से भी पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल में जो नए होंगे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर देंगे तो ऐसे ही नए नए वीडियो आपको देखने को मिलते रहेंगे। आज तक का ब्लॉग मेरा यहीं तक का। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट ब्लॉग में। आप तब तक ये निमोना एंजॉय करिए। यूपी स्टाइल का निमोना बहुत टेस्टी लगता है। सर्दियों में हम इसे नए चावल के साथ खाते हैं। बहुत यम्मी लगता है। बड़ों को तो बहुत पसंद आता है, बच्चों को भी पसंद।